हेलो बच्चों, कैसे हैं आप? बच्चों, आज हम पढ़ेंगे क्लास फोर्थ पर्यावरण अध्ययन यानी EVS के चैप्टर नंबर एट नानी के घर तक पाठ के प्रश्न उत्तर। लेकिन उससे पहले आइए देख लेते हैं एक झलक इस पाठ की, ताकि आपको प्रश्नों के उत्तर अच्छे से समझ आ जाएं। तो आप भी हो जाएं तैयार और हमारे साथ साथ पढ़ें चैप्टर नंबर एट नानी के घर तक। तो बच्चों, आप देख रहे हैं ना यहाँ पर, ये है आपका चैप्टर नंबर एट नानी के घर तक। तो आप इस पाठ को अपनी पाठ्य पुस्तक से पढ़ना ना भूलें, ताकि आपको इस पाठ में बताए गए सारे प्रश्नों के उत्तर अच्छे से समझ आ जाएं और आपको किसी परेशानी का सामना ना करना पड़े। तो यहाँ पर बात की जा रही है, जैसे कि आप देख सकते हैं बच्चों, आप भी हमारे साथ साथ पढ़ें। ट्रेन के लंबे सफ़र के बाद हम देर रात कोट्टायम पहुँचे। यहाँ पर आप ध्यान दें, ओमना नाम की एक लड़की है जो कि ट्रेन का सफ़र कर रही है और उसका परिवार भी उसके साथ है। तो यहाँ पर क्या कहा गया कि ट्रेन के लंबे सफ़र के बाद हम देर रात कोट्टायम पहुँचे। कौन? ओमना और उसका परिवार। बलियम्मा का घर स्टेशन से बहुत दूर नहीं है। स्टेशन से हमने दो ऑटो रिक्शा किए और बलियम्मा के घर पहुँचे। तब तक मुझे इतनी नींद आ रही थी कि नहाकर कुछ खाए पिए बिना ही मैं सो गई। कौन सो गई बच्चों? ओमना। अभी मैं सोई ही थी कि अम्मा ने जगा दिया। फिर हम तैयार हुए, अपना सामान उठाया और बस अड्डे के लिए निकल पड़े। अब वली अम्मा का पूरा परिवार भी हमारे साथ था। हम दस लोग थे और बहुत सारा सामान भी था। तो आप देख रहे हैं ना बच्चों, यहाँ पर ये जा रहे हैं वो दस लोग, इनके पास बहुत सारा सामान भी है। और क्या है इनके पास? दो ऑटो रिक्शा जिनमें बैठकर ये सफ़र कर रहे हैं। आगे अप्पा ने कंडक्टर से सभी के लिए टिकट खरीदे और हम बस में चढ़ गए। हमें बैठने की सीट मिल गई, पर बाद में बस में इतने लोग चढ़ गए कि बस ठसाठस भर गई। यहाँ ठसाठस भरना क्या होता है बच्चों? बहुत भीड़ हो जाना बस में। दो लोगों की सीट पर चार चार लोगों को बैठना पड़ा। कुछ लोगों को हमने भी अपनी सीटों पर बिठा लिया। काफ़ी लंबा सफ़र था। बस जब आखिरी स्टॉप पर रुकी तब तक मेरे पैर अकड़ गए थे, मुझसे खड़ा भी नहीं हुआ जा रहा था। क्या कहती है ओमना कि जब बस में इतनी भीड़ थी और सफ़र सफ़र कैसा था? सफ़र बहुत लंबा था, इसलिए क्योंकि वहाँ पे भीड़ थी और चार चार लोगों को एक सीट पर बैठना पड़ा, इसलिए मेरे पैर भी जो है अकड़ गए और मुझसे खड़ा भी नहीं हुआ गया। क्योंकि जब भीड़ होती है ना तो एक दूसरे लोग क्या होते हैं, आपस में सिमट के बैठते हैं। काफ़ी लंबा सफ़र था। बस जब आखिरी स्टॉप पर रुकी तो मेरे पैर अकड़ गए थे और मुझसे खड़ा भी नहीं हुआ जा रहा था। मैं खुश थी।
आखिरकार हम अमूमा के गांव पहुंच ही गए, पर नहीं, सफ़र अभी भी बाकी था। तो क्या कह रही है, अभी जो है सफ़र बाकी था। बस ने हमें जहां उतारा वहां एक तरफ पानी ही पानी था। अम्मा ने दूर पानी के पार इशारा किया जहां अमूमा का घर था और कहा, वो देखो, हमें वहां पहुंचना है। किसने? अम्मा ने इशारा किया कि हमें वहां पहुंचना है। बीच में क्या था बच्चों? बीच में पानी भरा हुआ था। पर हम वहां कैसे पहुंचेंगे? मैंने सोचा। ओमना ने क्या सोचा कि हम वहां पहुंचेंगे कैसे। अभी मैं यह सोच ही रही थी कि नानी, अभी मैं यह सोच ही रही थी कि पानी के पार कैसे जाएंगे कि तभी एक बड़ी सी नाव किनारे पर रुकी। आप जानते हैं ना बच्चों, नाव क्या होती है, जिसमें लोग पानी को पार करते हैं, जिसमें बैठकर आप बड़ी बड़ी नदियां भी पार कर सकते हैं। अम्मा बोली, लो फेरी आ गई। तो वहाँ पर क्या कहते हैं इसको, नाव को? फेरी। फेरी में से बहुत सारे लोग उतरे, यानी जो नाव होती है ना, उसका नाम क्या है? फेरी। और उसमें से बहुत सारे लोग उतरे, स्कूल के बच्चे थे, औरतें थी, आदमी, सभी अपना अपना सामान लिए थे। अम्मा ने बताया कि वहाँ पर पानी के दूसरी तरफ जाने के लिए केवल फेरी का इस्तेमाल होता है और कोई तरीका नहीं था। जैसे ही फेरी खाली हुई, चढ़ने वालों की भीड़ लग गई। आप देख रहे हैं ना बच्चों, यहाँ पर ये है फेरी और इसमें जो है कितने सारे लोग बैठे हुए हैं। तो यहाँ पर चढ़ने वालों की भीड़ थी, नाव पर चढ़ने वालों की। सभी को चढ़ने से पहले किराया भरना था। देखते ही देखते फेरी भर गई और पानी पर चल पड़ी। मैं तो रेलिंग के पास ही खड़ी थी। ये क्या बोल रही है ओमना? मैं तो रेलिंग के पास ही आसपास देखती रही। फेरी तेजी से पानी पर फिसल रही थी, जिससे आसपास का पानी उछल रहा था। किनारे पर नारियल के पेड़ कतार में लगे थे। वहीं किनारे पर कहीं लोग नहा रहे थे, कहीं मछली पकड़ रहे थे, कुछ लोग कपड़े भी धो रहे थे। तो यहाँ पर जहाँ पर पानी होता है ना बच्चों, वहाँ पर क्या करते हैं लोग? मछलियाँ तो पकड़ते ही हैं और कपड़े भी धोते हैं, क्योंकि बड़ी नदी थी। और इसके बाद आगे सूरज ढलने से पहले ही फेरी अपने ठिकाने यानी टापू पर पहुंच गई और हम भी पहुंच गए अमूमा के घर, इतने लंबे पर मज़ेदार सफ़र के बाद। तो बच्चों, ये था यहाँ पर ओमना के बारे में, ओमना के सफ़र के बारे में। चलिए यहाँ पर देख लेते हैं कुछ प्रश्न हैं। ओमना ट्रेन से उतरने के बाद कई वाहनों में बैठी, क्या तुम्हें उनके नाम याद हैं? या दूसरा प्रश्न है, तुम किन किन वाहनों में बैठे हो? तो आइए अब जान लेते हैं इस पाठ से संबंधित सारे प्रश्नों के उत्तर। आप इन्हें याद भी करेंगे और अपनी नोटबुक में नोट भी करेंगे। तो देखते रहे हमारे साथ लगातार इस वीडियो को।
तो बच्चों, आप ध्यान दें, आपको एक बार पुनः बता दें, आज हम क्या पढ़ रहे हैं? क्लास फोर्थ पर्यावरण अध्ययन यानी EVS का चैप्टर नंबर एट नानी के घर तक। और हम आपको बता रहे हैं इस पाठ से संबंधित प्रश्नों के उत्तर। तो आइए जान लेते हैं सभी प्रश्नों के उत्तर। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, पाठ का नाम क्या है? नानी के घर तक। और हम आपको बता रहे हैं अभ्यास प्रश्न उत्तर। तो आप ध्यान दें, आप देखेंगे कहाँ पर प्रश्न संख्या 62 यानी पेज नंबर 62 पर देखें आप, बासठ नंबर पेज पर देखें। और पहला प्रश्न है आपके लिए, ओमना ट्रेन से उतरने के बाद कई वाहनों में बैठी, क्या तुम्हें उनके नाम याद हैं? तो उत्तर में क्या लिखेंगे आप? हाँ। इस प्रकार से उत्तर लिखे बच्चों, हाँ, ओमना ट्रेन से उतरने के बाद ऑटो रिक्शा, बस तथा नाव में बैठी। और दूसरा प्रश्न है, तुम किन किन वाहनों में बैठे हो? उत्तर में क्या लिखेंगे? मैं train, bus, car, auto rickshaw, metro rail, तांगा, नाव में बैठा हूँ। तो बैठे हैं ना आप भी, जितनी सारी चीज़ों में आप बैठे हैं आप उनका नाम लिख सकते हैं। इसके बाद बच्चों तीसरा प्रश्न है आपके लिए, तुम्हें सबसे ज़्यादा मज़ा किस वाहन में सफ़र करने में आया? उत्तर लिखेंगे, आपको जिसमें भी सफ़र करने में सबसे ज़्यादा मज़ा आया आप उसका नाम भी लिख सकते हैं। जैसे कि मुझे मुझे ट्रेन में सफ़र करने में सबसे ज़्यादा मज़ा आया। और इसके बाद चौथा प्रश्न है, ओमना अहमदाबाद से 16 मई को चली थी, अमूमा के घर पहुंचने में उसे कितने घंटे लगे? तो उत्तर में क्या लिखेंगे? ओमना अहमदाबाद से 16 मई को कितने बजे? ग्यारह बजकर पैंतालीस मिनट दिन में चली थी। अमूमा के घर 17 मई को ग्यारह बजकर तीस मिनट बजे रात्रि में पहुंची। इसमें उसे 36 घंटे लगे। कितने लगे बच्चों? 36 आवर्स यानी कि 36 घंटे। इस प्रकार आप उत्तर लिख सकते हैं। और पांचवा प्रश्न आपके लिए, क्या तुम कभी लंबे सफ़र पर गए हो? कहाँ गए हो? उत्तर में लिखेंगे, मैं 24 घंटे तक के लंबे सफ़र पर गया हूँ, इसमें मैं दिल्ली गया था। तो बच्चों आपके घर से दिल्ली कितनी दूर है, आप उतने घंटे लिख सकते हो कि मैं अपने घर से दिल्ली के लिए गया था, जहाँ तक मेरे घर से दिल्ली का सफ़र कितने घंटे का है, बारह घंटे का, चौदह घंटे का, जो भी है आप उसे उत्तर में लिख सकते हैं। इसके बाद अगला प्रश्न है बच्चों, छठा प्रश्न है, उस सफ़र पर तुम किन किन वाहनों पर बैठे थे, उनके नाम लिखो। तो आप बच्चों जब दिल्ली गए या बम्बई गए, जहाँ भी आप गए, जिस शहर में भी आप गए, अपने घर से काफ़ी दूर, तो वहाँ पर जाते समय आप रास्ते में बीच में किन किन वाहनों पर बैठे, कैसे कैसे आपने सफ़र किया, उसके बारे में आप लिख सकते हैं। जैसे यहाँ पर आप देख सकते हैं, उस सफ़र में मैं ऑटो रिक्शा, ट्रेन एवं टैक्सी से गया या टैक्सी में बैठा।
इसके बाद अगला आप देखेंगे पेज नंबर 63 पर। अगला प्रश्न मिलेगा आपको 63 नंबर पेज पर, यानी कि तिरसठ नंबर पेज पर देखें। और पहला प्रश्न है, तुम्हारे सफ़र में कितना समय लगा? तो कितना समय लगा बच्चों? मेरे सफ़र में तो 24 घंटे लगे थे। उत्तर आप ऐसे लिख सकते हैं या अपने हिसाब से लिखें कि 12 घंटे 14 घंटे कितने लगे आपको लंबे सफ़र में, आप उसे यहाँ लिखेंगे। और प्रश्न दूसरा है, ओमना के अप्पा ने ट्रेन, बस और फेरी के सफ़र के लिए टिकट खरीदा, बताओ किन किन वाहनों में जाने के लिए टिकट खरीदना पड़ता है? तो आपने देखा है बच्चों कैसे होता है टिकट और किन किन वाहनों में खरीद जाने के लिए टिकट खरीदना पड़ता है। बस में तो आप बैठे ही होंगे तो वहाँ पर भी एक टिकट मिलता है ना, कंडक्टर देता है। ट्रेन का भी टिकट होता है, तो आप भी वहाँ पर उत्तर में क्या लिखेंगे? ट्रेन, बस, फेरी, हवाई जहाज़ और मेट्रो में सफ़र करने के लिए टिकट खरीदना पड़ता है। और तीसरा प्रश्न है, कुछ जगहों पर अंदर जाने के लिए टिकट खरीदना पड़ता है, क्या तुम ऐसी किसी जगह के बारे में जानते हो? उनके नाम लिखो। तो आपने सिनेमा तो देखा होगा बच्चों, सिनेमा हॉल देखा आपने कभी? वहाँ भी टिकट खरीदना पड़ता है। उत्तर में लिखेंगे हाँ, सिनेमा हॉल, सर्कस, सर्कस देखा आपने, जू यानी कि चिड़ियाघर, तारामंडल, मैजिक शो आदि में जाने के लिए टिकट खरीदना पड़ता है। रेल टिकट देखो, नीचे दी गई बातों को टिकट में ढूंढकर उन पर अलग-अलग रंगों में गोला लगाओ। तो यहाँ पर बच्चों आपके लिए ये प्रश्न का उत्तर यहाँ पर जो है समाप्त होता है। इसके बाद रेल टिकट के बारे में बात की जा रही है। रेल टिकट देखो, नीचे दी गई बातों को टिकट में ढूंढकर उन पर अलग-अलग रंगों में गोला लगाओ। तो आप लगाएंगे ना, इस प्रकार से आप देख रहे हैं ये है रेल का टिकट और यहाँ पर अलग-अलग बातों में आप गोला लगाएंगे। और कैसे लगाएंगे गोला? जैसे कि आप ट्रेन का नंबर जहाँ पर लिखा है वहाँ पर गोला लगाएं। नंबर दो, सफ़र शुरू करने होने की जो तारीख है, जिस दिन आपने सफ़र शुरू किया वहाँ पर गोला लगाएं। और वर्थ, वर्थ यानी कि सीट नंबर जो होता है ना, आप जहाँ पर बैठते हैं तो वर्थ के नंबर पर आप गोला लगाएंगे। और किराया, किराया जो आपने जो पैसे चुकाए उस पर आप गोला लगाएंगे। तो इस प्रकार से आपका उत्तर बन जाएगा। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं उत्तर में देख रहे हैं ना आप, यहाँ पर ये जो है अलग-अलग गोले लगे हुए हैं। कितनी जगह बताई थी मैंने आपको? चार जगह। और इन चार जगहों पर आप गोला लगाएंगे। कौन सी चार जगह बच्चों? ये चार जगह, ट्रेन नंबर, सफ़र शुरू होने की तारीख, वर्थ का नंबर और किराया। देख रहे हैं ना आप यहाँ पर, इन चार चीज़ों पर आप गोला लगाएं और टिकट आपको जो हमने दिखाया था इस टिकट के ऊपर लगाएंगे आप। इसके बाद यहाँ पर भी देख रहे हैं आप आगे ट्रेन नंबर, ट्रेन नंबर पर भी आप गोला लगाएंगे। सफ़र शुरू होने की तारीख पे जैसे कि यहाँ पर देख रहे हैं आप बर्थ का नंबर और किराया, तो ये चार जगह हो गई ना। इन चार जगहों पर आप टिकट पर जो है गोला लगाएं।
आपके टिकट के ऊपर ज़रूरी नहीं आपके टिकट के ऊपर अलग सी तारीखें होंगी। यहाँ पर तो मेरे टिकट के ऊपर की तारीखें ही है चौबीस बारह दो हज़ार छः को जब मैंने यात्रा की थी, तो आप अपने टिकट के ऊपर देखें। और यहाँ पर आप देख सकते हैं जिस ट्रेन में आप मैंने सफ़र किया था ये उस ट्रेन का नंबर है, तो आप जिस ट्रेन में सफ़र करेंगे आप उसका नंबर देखेंगे। इसी प्रकार बर्थ का नंबर इक्कीस बाईस तेईस नंबर सीट मेरी थी, तो आपकी कौन सी थी आप उस पर गोला लगाएंगे। और किराया मैंने दिया था ये दो हज़ार पाँच सौ अठहत्तर रुपया, आपने कितना दिया वो अलग से होगा, लेकिन आप लगाएंगे इन चार जगहों पर ही निशान यानी कि गोला। इसके बाद बच्चों यहाँ पर आप ध्यान दें, आप देखेंगे चौंसठ नंबर पेज यानी सिक्सटी फोर नंबर पेज पर आप देखें पहला क्वेश्चन आपके लिए, तुम टिकट को देखकर और क्या-क्या बातें बता सकते हो, लिखो। तो क्या-क्या बातें बता सकते हो बच्चों, और आप उत्तर लिखेंगे। टिकट में बहुत सारी बातें लिखी होती है बच्चों, तो आप जो है उनमें से इतनी सारी बातें बता सकते हो। आप देख रहे हैं ना कितनी सारी बातें हैं ये, जैसे कि पी एन आर संख्या, यहाँ पर वयस्कों की संख्या ये है, बच्चों की संख्या ये है, श्रेणी वातानुकूलित और कोच संख्या ये है, और इस प्रकार से टिकट प्रारंभ होने का स्थान और ये है टिकट समाप्त होने का स्थान, किलोमीटर का जितना सफ़र किया ये है, और टिकट नंबर। तो इस प्रकार से यात्रा होने की प्रारंभ होने की तिथि, ट्रेन का नाम, ट्रेन के खुलने का समय, ये सब चीज़ें आप देख रहे हैं ना यहाँ पर कितनी सारी चीज़ें होती हैं ट्रेन के टिकट के ऊपर लिखी हुई। तो आपको जो टिकट मिलेगा ट्रेन का, आप अपने पापा से पूछें, मम्मी से पूछें, आपके घर में भी कोई ट्रेन का टिकट पड़ा होगा तो आप उसे देख सकते हैं, उसमें आपको ये सारी बातें जानने को मिलेंगी। इसके बाद अगला प्रश्न है बच्चों, ओमना ने जिस ट्रेन में सफ़र किया उसके टाइम टेबल का कुछ अंश देखो, समझो और नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर दो। तो आप देख रहे हैं ना यहाँ पर, यहाँ पर जो है क्या-क्या लिखे हैं, क्रम संख्या, स्टेशन का नाम, पहुंचने का समय, स्टेशन छोड़ने का समय, दूरी और दिन। तो यहाँ पर जो है ये स्टेशन क्या है देखो, गांधीधाम, अहमदाबाद, बड़ोदरा, सूरत, बलसाड़, भिवंडी रोड, मडगांव, उडुपी, कोझिकोड। तो आप देख रहे हैं ना अलग अलग टाइम टेबल है यहाँ पर ये ट्रेन का। और इसमें तालिका में उन सभी स्टेशनों के नाम पर गोला लगाओ जिनका नाम ओमना की डायरी में आया है। तो आपने देखा था ओमना की डायरी देखी थी आपने, तो यहाँ यहाँ पर आप गोले लगाएंगे। आप उत्तर में क्या करेंगे बच्चों, इस प्रकार से आप भी एक टेबल बनाएंगे और यहाँ पर गांधीधाम, अहमदाबाद, यहाँ पर आप गोला लगा सकते हैं। और आगे उडुपी पे भी आप गोला लगाएंगे यहाँ पर। और इसी प्रकार से आपने देखा यहाँ पर किस प्रकार से आप उत्तर देंगे, तो इस प्रकार से पूरा का पूरा आप जो इस टेबल को बनाएं, यही आपका उत्तर होगा। इसके बाद अगला प्रश्न है, ट्रेन किस स्टेशन से चली थी।
तो उत्तर में क्या लिखेंगे आप? ट्रेन गांधीधाम से चली थी। और चौथा प्रश्न है बच्चों, ट्रेन अहमदाबाद स्टेशन पर कितनी देर रुकी? उत्तर में लिखेंगे, ट्रेन अहमदाबाद स्टेशन पर 20 मिनट रुकी। इसके बाद अगला प्रश्न है पांचवा, ट्रेन सफ़र के कौन से दिन मडगांव पहुंची? उत्तर में होगा, ट्रेन सफ़र के दूसरे दिन मडगांव पहुंची। और इसके बाद अगला प्रश्न है छठा प्रश्न, सुनील और एन कोझिकोड स्टेशन पर उतरे और ओमना कोट्टायम स्टेशन पर। कोझिकोड स्टेशन से कितने घंटे बाद कोट्टायम स्टेशन आता है? तो उत्तर लिखेंगे आप, कोज कोझिकोड स्टेशन से कोट्टायम स्टेशन छः घंटे के बाद आता है। तो बच्चों आप ध्यान रखें, आप लिखते समय और पढ़ते समय बड़े ध्यान से पढ़ें, क्योंकि जो आपको शब्द दिख रहे हैं ना ये कोझिकोड और कोट्टायम, तो इन्हें पढ़ने में आपको थोड़ी दिक्कत आ सकती है। आप ध्यानपूर्वक जो है मात्राओं का ध्यान रखते हुए शब्दों को पढ़ेंगे। और अगला प्रश्न है यहाँ पर सातवां, ट्रेन ने शुरू के स्टेशन से अंत तक कितने किलोमीटर का सफ़र पूरा किया? उत्तर में लिखेंगे, ट्रेन ने शुरू के स्टेशन से अंत तक दो हज़ार छः सौ उनपचास किलोमीटर का सफ़र तय किया, यानी 2649 किलोमीटर। और इसके बाद बच्चों अगला प्रश्न है आठवां प्रश्न, ओमना ने ट्रेन से कितने किलोमीटर का सफ़र पूरा किया? उत्तर लिखेंगे, ओमना ने ट्रेन से 2418 यानी कि 2418 किलोमीटर का सफ़र पूरा किया। और नौवां प्रश्न है आपके लिए, तुम एक डायरी रखना पसंद करोगे? एक डायरी या कॉपी लो। डायरी में रोज़ किसी एक सप्ताह तक की खास बातें, उनके बारे में अपने विचार लिखो। अपनी और अपने दोस्तों की डायरी मिलकर पढ़ो। उत्तर में क्या लिखेंगे बच्चों? उत्तर तो आप स्वयं बनाएंगे। देख रहे हैं ना आप यहाँ पर, उत्तर स्वयं करो, ये आपके लिए लिखा हुआ है हमने, क्योंकि इसका उत्तर आप स्वयं इसलिए लिखेंगे क्योंकि डायरी भी आपकी होगी और दोस्त भी आपका होगा। तो इस प्रकार से बच्चों आपके समझ में आए होंगे इस पाठ से संबंधित सारे प्रश्नों के उत्तर। यहाँ पर इस प्रश्न के साथ ही आपके इस पाठ से संबंधित सारे प्रश्नों के उत्तर समाप्त होते हैं। उम्मीद है कि आपको अच्छे से समझ आए होंगे। इसी प्रकार कक्षा 4 पर्यावरण अध्ययन के सभी पाठों के प्रश्न उत्तर जानने के लिए आप जुड़े रहिए हमारे साथ। चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें, बेल आइकन भी दबाएं ताकि आपको प्रत्येक आने वाले नए पाठ की नोटिफिकेशन घर बैठे मिलती रहे और आप जो है अच्छे से परीक्षा की तैयारी कर सकें। तो आज के लिए इतना काफ़ी है बच्चों। आज हम पढ़ रहे थे कक्षा 4 पर्यावरण अध्ययन यानी EVS का चैप्टर नंबर 8 यानी कि आठवां पाठ नानी के घर तक, और हमने आपको बताए इस पाठ से संबंधित प्रश्नों के उत्तर। आप इन्हें अच्छे से याद करें और चाहे तो अपनी नोटबुक में भी नोट कर लें। तो आज के लिए इतना काफ़ी है बच्चों। आप लगातार इसी प्रकार जुड़े रहें हमारे साथ और देखते रहें अपने सभी कक्षा 4 यानी कि हिंदी और EVS दोनों विषयों के पाठों के प्रश्न उत्तर। आपका दिन शुभ हो।